किसी ने पूछा ज्वायन फैमली में अपने पतनी को कैसे प्यार किया जाए मैंने कहा बहुत आसान है जरूरी नहीं हमेशा खर्च करके ही प्यार जताया जाए या घरवालों से छुपा कर महंगे कपड़े सोना चांदी दिलाया जाए तो ही प्यार जताया जाएगा प्यार जताने के और भी तरीके हैं जीसे हम सोचते ही नहीं और जो बहुत ही सरल है फस्ट बहुत भूक लगी हो और खाने में देरी हो रही हो तो अपने जुबान को कंट्रोल में रखे या भी आपने प्यार जताया Second, जब आपकी मा या आपकी बेहन आप से आपकी पत्नी की बार-बार शिकायत करती है तो उनकी बातों को सुने जरूर लेकिन पत्नी पर जोर-जोर से चिलाने या ताने मारने की बजाए उसे अकेले में ले जाकर उसका अपना पच्छ रखने दे यदि उसकी गलती है तो उसे प्यार से समझाएं याद रखे यदि आप प्यार से समझाओगे तो वो आपकी पत्नी आपकी बात जरूर सुनेगी यह भी आपने प्यार जताया थर्ड अगर आपकी पत्नी के हातों से खाना अच्छा ना बन सका और हर कोई उसके खाने में कमी निकाल रहा हो तो आप अब पत्नी से इतना जरूर पूछे क्या आज तुम्हारी तबियर ठीक नहीं? मुझे पता है तुम हमेशा बहुत अच्छा खाना बनाती हो मुझे यकीन नहीं होता कि यह खाना तुमने बनाया है आज जरूर तुम बिमार होगी यह किसी परिसानी में होगी इसलिए खाना ऐसा बना है यह भी तरीका है अपनी पत्नी से प्यार जताने का कि आप उसका कि व्यस्त हो या बरतन कपड़े धो रही हो और बच्चे बार-बार परिशान कर रहे हो तो आप खुद बच्चों की बात सुने और उनकी जरूरत को पूरा करें फिप्त यदि किसी दिन आपके पतनी की तबियर ठीक नहीं है तो घरवालों को मना ले कि आज खाना बाहर से मंगवा लेते हैं क्योंकि आज मेरा मन बाहर से खाने को हो रहा है यह भी आपने अपनी पतनी से प्यार जताया प्यार एक एहसास है कोई चीज नहीं जिसे सोना चांदी या पैसो से खरीता चासकता हो आपकी पतनी को आदर समान दोगे उसका ख्याल रखोगे तो वह भी प्यार जताना ही होता है थैंक्यू सो मच